अपने बोल्ड अंदाज से चर्चा में आई पाकिस्तानी मॉडल कंदील बलोज की हत्या ने हिंदुस्तान से लेकर पाकिस्तान तक संसनी मचा दी है खबरों के मताबिक कंदील के चोटे भाई नहीं उनकी गोली मारकर हत्या कर दी है सोशल मीडिया पर कई बॉलिविट कलाकारों और पाकिस्तान की जानी मानी हस्तियों में आसकर विजेता फिल्मकार शर्मीन ओबैद चिनौई अभिनेत्री नादिया हुसेन ने इस पर शोग जताया हत्या कारों कंदील के ही छोटे भाई वसीम पर है जिसे गिरफतार कर लिया गया है ऐसा कहा गया है कि ये जूटी शान के लिए हत्या है गिरफतारी के बाद वसीम ने बताय कि उसने अपनी बहन को नशीली दवा देने के बाद उसकी गला घोट कर हत्या कर दी कंदील की हत्या की खबर के बाद हर तरफ संसनी मच गई थी वहीं बॉलिवुड में अपनी धाक जमा चुके एक पाकस्तानी आक्टर और सिंगर अली जफर ने इस हत्या के बाद ट्विटर पर एक ऐसा पोस्ट लिखा जो अब वाइरल हो गया है इस ट्वीट को अब तक 6000 से ज़्यादा बार रिट्वीट किया जा चुका है अभिनेता अली जफर ने कंदील बलोच की हत्या के बाद ट्वीट किया अगर औरते इज़त के नाम पर मर्दों को मारने लगती तो अब तक हम में से ना जाने कितने मर चुके होते आपको बता दे कि वसीम ने कहा है कि उसने कंदील की हत्या इसलिए कि क्योंकि सोशल मीडिया पर आपत्ति जनक वीडियो और बयान जारिकर उसने बलोच नाम को कलंकित किया था